मैं दुर्गापुर्मिशन आर्मी आकडेमी का फिजिकल टेनर राम परवेश महतो और शाती साथ दुर्गापुर्मिशन आर्मी का फाउंडर और डिरेक्टर आप लोग के शामने एक मैसेज यो कि लेके इसलिए आ रहा हूँ यह आप गहर से सुनिएगा इसका रिजन है देश की नौजवानों की भविश्य साथी साथ आज क्या स्थिती चल रहा है और यह नौजवान क्या निर्ने लेंगे इसके उपर ही मैं आपके साथ बात कुछ कर हूँगा करने का मैं उपस ऐजो है इस टॉपिक के ओपर क्यां सी टॉपिक के ओपर बात मैं कर रहा हूँ यह है आपकी जनतर मंतर पर चलने वाला जो केंपेनिंग है जो कि काफी दिनों से एक साल नहीं दो शाल कंटिनियसली आर्मी एर फोर्स नेवी की जो बहाली होता है जो रिकूर्टिंग होती है उस रिकूर्टमेंट में किसी भी तरह से गौर्मेंट रिकूर्टमेंट नहीं कर रहा है अदर्वाइज यदि कर भी रह मतलब जिसका ग्राउंड टेस्ट हो चुका है मेडिकल कम्प्लिट है उनका भी कई सेंटरों में अभी तक एक्जामिनीशन नहीं हो रहा है और क्यूं गॉर्ण्मेंट का क्या प्रोटोकल है मुझे नहीं पता कुनसी प्रोटोकल से चलना चारा है मुझे नहीं पता मगर नौजवानों की भविश्य जो उमीद लेके खड़ा है जो की एक फूचर प्लान उन्होंने पहले ही निलनाय लेके रखा है जो मुझे इंडियन आर्मी एर फोर्स या तो नेवी में भरती होना उनके लिए बहुती गलत मैसेज और इंडिकेशन आप तक पहुस्ती है और उन नौजवानों तक भी उनकी पैरेंट्स तक ये है क्योंकि इनकी एज आप सोचिए जिस बच्चे का 21 साल एज हो रहा है जिनको साड़े सत्रह से लेके मगर लास्ट एज 21 सोलजर जीडी की भरती या तो 23 साल की जो कि उनको टेकनिकल या तो कलर्क ऐसे भी भरती में इनकी एज फैक्टर और नहीं रहा जाता और आज मैं उन उस्तादों को थैंक्स बोलता हूँ जो की आज जंतरमंतर पे उनकी बाते सुना जाए कैसारे उस्ताद जो कि एकाडेमी फिजिकल ट्रेनर ट्रेनिंग एकाडेमी चलता है और उन्होंने वहाँ जाके पहुँचे हैं इसके में उद्दिश्चे यही है नजवानों का फ्यूचर आज गौर्मेंट एक के बाद एक प्राइविडेशन करना सुरू कर दिया क्या आर्मी एर फोर्स नेभी भी प्राइविडेशन हो सकता है कभी नहीं गल्ती भी मत कीजिएगा क्योंकि आज जवानों का जो खौब है मतलब उनकी आसा आकांखा जो जौब कर रहे हैं उनको भी बहुत तकलीप से गुजरना पड़ रहा है क्योंकि आज की डेट में मैं भी एक भुत पुर्म साइनिक हूँ आज उस रेजिमेंट या तो पल्टनों की हालत ऐसी है जो कि एक आदमी दस-दस चार्ज लेके उस ड्यूटी को निभाते हैं बहुत कठीन सिचुएशन है रेजिमेंट जब मूब होती है वहाँ उनकी मैन पावर स्टेंथ नहीं होती जब रेजिमेंट एक्सेसाइज में जाते हैं तब उनके पास मैन पावर स्टेंथ नहीं है कंटीनियसली दो साल से कोई रिकूटमेंट नहीं है आज स्टेंडिंग संटेयर आज खंडर होके बैठा हुआ है गौर्मेंट सिरिफ देख रहा है जो मुझे क्या कोवीड एक बहाना है और मैं हकीकत बता रहा हूँ ये कोवीड बहाना छोड़ दीजिए योदि कोवीड से आप लड़ रहे हैं योदि गौर्मेंट की पोटोकल हर कोई देश की हर नागरिक जोदि उनके उपर निगाह दे रहा है उन सिस्टम को क्या आपको ये नहीं पता आपको बहुत इंपोर्टेंस है आपकी भोट के आपको हर जगे क्यूंकि आपको विधायक चाहिए आपको स्टेट को भोट के द्वारा आप निधारित करेंगे उन विधायों को का बहुत इंपोर्टेंस है मगर उन जवानों का कोई निधारित समय के साथ उनका साथ खिलवाड क्यूं कर रहे हैं क्यूंकि भोट आप करा सकते हैं मददान हो सकता है पचार हो सकता है कड़ों कोई भीड लगा सकते हैं आप मगर एक जवानों की 50-50 बैच में छोटी छोटी रैली और्गनाइज नहीं कर सकते इतने सारे यारो इतने सारे बियारो जो की बैठे हुए है आज वहाँ भी रिकूटिंग जोन उस रिकूटिंग जोन में किसी भी तरह से रिकूट्मेंट नहीं करवाए जा रहा है आज फॉर्म फिलफ होने का साल साल हो जाता है जिसका की फॉर्म फिलफ की बड़ सलीवर सुन हो रही है। सिर्फ आर्मी ही नहीं आज एंटीपी सी देखिए आज तीसरी साल गिरा मनाये जा रहे हैं। क्या जवानों का इस जवान इस नौजवान जो की क्योंकि इन्होंने पहले से निर्णाय ले चुका है तेन प्लस टू and I joined the Indian Army मुझे इंडियन आर्मी में ही जाना है मगर गौर्मन्मेंट किसी तरह से सुनाई नहीं कर रहा है इस जवानों का भविशे आप सुनिए इसकी दो पहलू है एक पहलू जो बच्चे का एज खतम हो जाती है और जो की बहुत डिसिसन मेकिंग के साथ था और सही निर्नाय लेके रखा था वो निर्नाय उनकी वहाँ फेलियर होती है और उन नौजवानों के पास वो नहीं रह जाता जो की नया उमंग से नया आये से उबढ़े क्योंकि उनकी एज खतम हो चुकी होती है क्योंकि आर्मी रैली कोई 5 मिनट 40 शेकंड कोई मामूली चीज नहीं है एक दो दिन की दोड़ में कहीं 5 मिनट 40 शेकंड नहीं होता आज जाके कहीं वो जवान 45 के जगे पे 44 लगाने के कोशिस करते हैं और उसका पेष्ट देने का कोशिस करता है साथ-साथ में वो प्रिपरेशन करता है मुझे आर्मी में जाना है तो उनको स्टैटिक्स जीके उन्होंने रख चुका होता है उन्होंने उस मैट का वो अपने मकसद पे कामयाब हो मगर नहीं गौर्मेंट को कोई आँख एक बार खोल के भी नहीं देखते जिन जवानों का क्या हालत होगा एक देश तभी संब्रिद्ध हो सकता है पहला है उसका एजूकेशन सिस्टम आज कोविट के बहाना से एजूकेशन को भी बंद करके र एजूकेशन ले पाया नहीं ले पाया इसके बदोलत क्या औल्टरनेटिव कोई नहीं था क्या औल्टरनेटिव सिचुएशन नहीं था आपके पास 110 परसंट था हर जगह पे दूसरे कंट्री भी ऐसे भी हुआ है जो कि उनकी कोविड रहने के वावजुद भी उन्होंने स से कुछ नहीं होने वाला क्यूंकि यह हमारे आज की स्टूडेंट जो की नौजवान है जिसके उपर देज्वविष से निर्वर करता है उनके लिए कोई कुछ नहीं पता है आज इसे वी जवान हम देखे हैं जिनके पास एज खतम होने के बाद क्योंकि वह उन्माफियों इनके लिए दाई कौन हैं। क्यों आप उनको नहीं दे रहे हैं। Please, मैं कोई बगावत नहीं कर रहा हूं। मैं सच्चाई को आपके सामने लेके आ रहा हूं। एक रैली करने के लिए कई बार आप पोस्पॉंड किये जा रहे हैं। प्रोटोकल है क्या सिस्टम है मुझे नहीं पता एक्जाम होके रखा हुआ सालों भर आपकी फीजिकल टेस्ट अद मेडिकल क्लियर होने के बाद भी बच्चे अभी भी उन्हों के लिए बैठा हुआ है अब उनके एक्जाम नहीं ले रहे हैं परिस्थिती बहुत नाजुक है आज देख रहे हैं जो भारत बर्स की परिस्थिती के साथ देख मैं मानता हूं आज अर्थनेतिक व्यवस्ता भी उतना संब्रिद नहीं है मगर जुदी दूसरे देश जुदी हमारे उपर एटाक करे क्या हम उतने ही मैन पावर स्टेंट के उपर एक रेजिमेंट या तो पल्टन मूब कर सकता है नहीं कर सकता है लड़ाईं नहीं लड़ सकता है इतने कम मैन पावर से मुझे पता है जो अत्या धुनिक अस्त्र और स स्थ्र से लडा जाता है मगर उस अस्ता धुनिक Yoksa को चलाने के लीए भी मैन पावर की जरूरी हुती है आज मैं भी भूत-पूर्ब्षैनी खोने के नाते मेरे साथ भी आज बाचीत होते रहते हैं मेरे उन पुरानों दोस्तों के साथ यारों के साथ उन्होंने बोलता है जो बहुत बुरी शिच्वेशन से गुजर रहे हैं महतो जी बहुत बुरी शिच्वेशन है आज मेरे कंधे में स्टार तो लगा मगर स्टार लगने के बाद भी मुझे ऐसे ऐसे काम करना पड़ रहा है जो कि जवानों का ही काम मुझे करना पड़ रहा है क्यों एक हवलदार जो कि उनकी पल्टन की हीरो होते हैं बाप होते हैं पल्टन की वो भी आज ड्यूटी देते हैं जाके क्यों? क्योंकि डुटी देके आने के आने के बाद भी उनको आरेचम और बीचम की डुटी करना पज़ रहा है मैं ऐसे इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि समय बहुत गलत पड़ी से पहुंच रहा है आप जवानों का इस नौ जवानों को आप रोकिए मत क्योंकि पांच मिनट चालिस तो आपने शमय रखा होगा मगर उस पांच मिनट चालिस के लिए इन्होंने एक एक साल डिर डिर साल अपने कड़ी मैनत कर रहा है और उसके लिए और अचानक सा आप उसको पोस्पॉंट के उपर पोस्पॉंट किये जा रहे हैं पताईए उस बच्चे का उस नौजवान का क्या होगा आखिरकार उनको जीने का उमीद छुड़ जाती है एर फोर्स की एक्जाम हुआ हुआ सालों हो चुका है मगर आपके सामने आप लोगों के पास इतनी शमय नहीं है जो कि आप एक छोटी सी एक उसकी रिजल्ट निकाले रिजल्ट निकलने के बाद उनके पास उमीद हो जो फेलियर बच्चे है निव मंग से बचेगे दूसरे आल्टरनेटिव सोचे उनकी फीचर के बारे में दूसरा आल्टरनेटिव मगर आप उनको दूसरा आल्टरनेटिव सोचने इसलिए नहीं दे रहे है क्योंकि वो बे साथ भी हूँ बेशक मैं जनतर मंतर तक नहीं पहुंच पाया मैं उस्ट बैंगल का एक चोटा सा एक अकडेमी चलाता हूँ जिसका नाम अधुर्गा पूर्मिशन आरमी अकडेमी मगर शाथ में हूँ दूर में हूँ तो क्या हो गया मगर मैं उनके कंदे से कंदे मिलाके हू यस सभी कोई शही बोल रहा है और उनके शाथ हूँ आज विदेशों में आज देख रहे हैं यूकरेन की और रसिया की सिच्वेशन क्या जाने क्या पता कल वाल्ड वार के लिए सुरू हो जाए मगर आपके पास मैन पावर है आप क्या लड़ाई के लिए आप सही माइने में क्या लड़ाई के लिए मजबूत और उस मैन पावर लेके लड़ सकते हैं क्यों नहीं इन्रॉल्मेंट कर रहे हैं कीजिए ना एक साल में दो इन्रॉल्मेंट होती है उस जेगे पे आप नहीं और ताजुक की बात तो यह है जो की नेवी, एम आर नेवी, एम आर की फॉर्म निकलता है और परसंटेज आप जड़ देते हैं क्या परसंटेज से उस जवानों का उस ताकत को रोक देंगे मानता हूँ कोई बच्चा थोड़ा कम नंबर मिलता है ठीक है, मगर 85% वाला ही नेवी वरेगा वाह, क्या गौर्मेंट की रूल है बैटने दीजिए ना सभी को मैक्सिमम बच्चे को A.P.R. होने दीजिए ना एक्जाम में इन्रॉल्मेंट होने दीजिए ना देखिए ना क्या हो रहा है बच्चे निराज हो के फिट से है क्या, एक 85% बच्चे नेवी आमारकट नोक्री करेगा अच्छा जो 75% या तो 60% या तो 50% बच्चे नहीं दे पाएगा तो उनके लिए क्या रखा है आप येदि 10th की एक्जाम येदि 10th पास येदि ले रहे ठीक है, आपके पास QR है 33% और ओवराल 45% आप मानते हैं येरफोर्स है, ओवराल 50% और 10 प्लस 2 मान लेते हैं, जो जो QR है मगर एक मिनिमम और मैक्सिमम मगर आप एकना मैक्सिमम मारक रखते हैं जिसके लिए आहाम बच्चे नहीं जा पाते हैं, आप ये बताईए जो 85% पाया हुआ बच्चा क्या नहीं भी, MR में एपियर होने के बाद भी, क्या आपको वो स्ट्रॉंग बच्चे मिलेंगे, मुझे नहीं पता क्योंकि लॉजिक जो ज़्यादा पढ़ाक होता है, वो उतना फिजिकल फिट नहीं होता सोचिए लॉजिक क्या पता आने वाले शमय में, क्योंकि आज आने वाले शमय में स्री लंका की हालत आपने देखे होंगे क्योंकि चाइना ने उनको रीन में दुबो के रखा है मगर आज आप उन्ही को फाइनेंसियल और मेडिकल सपोर्ट दिये जा रहे हैं वेल डन बहुत अच्छा डिप्लोमेटिक निती आपकी बहुत अच्छा लगता है बहुत अच्छे मगर नहीं देश को भविष्य को रोकने के लिए देश की इस मिट्टी को जिदी बचाना है और देश की जिदी सही भविष्य गड़ना है तो सही मैन पावर इस्तमाल कीजिए सो दैट जवानों का भरती कराईए मुझे मुझे नहीं पता कौन सी मिनिस्टर मुझे सिरिव एकी लक्ष है जवान की होग जिनकी आसा है आज पिये ले आर्मी में अचैना का पिये ले आर्मी में हर कोई फोज में नोकरी करता है पांच साल बाउंड है आप दिकीजिए मुझे बोलने से नहीं होगा मैं यह कर दूँगा मैं यो कर दूँगा आज से जब तक सुने सिर्व योजना है कोई उपर योजना है योजना है कोई उपर योजना है और बच्चे पढ़ते रहते कम्पेटिटिव के लिए योजना है योजना है योजना है आखिरकार वो फेड़ अप हो जाता है योजना है कितने हैं आप योजना बनाईए इंडियन आर्मी के लिए जवान भरती करना है डिफेंस मिनिस्टर से सभी नए निवेदन से हाथ जोड के बिंती है आपकी जो प्लीज हमारी सुन लीजिए हमारी इस नौ जवानों का सुन लीजिए जिनकी एज मासुंसी जस तीनेज 13 से 19 शाल की बीच खतम होने वाली है और छोटी सी अच्छे तरह स से उनकी मुझ भी नहीं आये होंगे और वो जवान होने के कतार में खड़े हैं हर कोई बहुत ब्रिलियन्ट स्टूडेंट एंडिये के एक्जाम देखें आफसर कॉलिटी के नहीं बन सकता है तो पर भी ठीक है आप एंडिये का एक्जाम ले रहे हैं आफसर स्वाटेज है लीजिए मगर जवान को भी दीजिए जिसके ऊपर आप देश की भविश्य निर्गर कर रहा है तो सभी नए डिवेदन है प्लीज हमारे शुन लीजिए और जल्दी से जल्दी पूरे रैली को एटेंड करने का मतलब पूरे रैली हर जगह पे हर स्टेटों में रैली लिर्टी से हैं दीजिए मीरे व मैं इससे सग्ची की सची सिपाई था और देची सच्चा सिपाई बना के रहूंगा इस दुर अर्मिशन के को जाने से पहले मैं उतना ही वहतर इन ट्रेनिंग दे के मगर वेट कर रहा हूँ कब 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 दे ऐसे मत कीजिए जल्दी से जल्दी रैली को रियॉर्गनाईज या तो और्गनाईज करने का कोशिश कीजिए ठैंक यो बेरी माच और जैहिन जै भारत ठैंक यो